मुझे भी और इनको भी आज यार आज रात को इतनी खतरनाक वाली आज फिलाल मैं सुबह सुबह व्लॉग नहीं बना रहा हूं क्योंकि यार धूप ने तो सांस लेना भी शुरू कर दिया है इससे पहले के दूप ज्यादा सांस ले हम कुछ काम कर लेते हैं गाइस यार ये फुल हो गए अब इसे सबजियों में लगाते है पानी को गैज यार मजा आया मुझे भी और इनको भी ऐसा मस्त नुला दिया इनको के दो दिन के बाद ये बड़े हो जाएंगे और फिर खादाने हमने दो दिन पहले हमने गेहों को भी इदर बोह दिया था तो बस अब इसकी भी त्यारी है बड़ा होने की रोक्सी आजा चले रोक्सी आजा अभी मैं आया हूँ इस गर पे यहां पे कुछ काम हो रहा है ये इदर खुदाई कर रहे हैं एंड ये मेरे चाचु हैं जो के कुछ बना रहे मैं जा रहा हूं तो सिफ से मिलने के लिए इसने मुझे बुलाया था कुछ काम बोल रहा था देख लो यार बिल्कुल बादल बारिश वले हो रहे हैं पता नहीं कब बारिश आईगी और वह रहा लडगा तो सिफ इसकी बैंस भी मुझे ही देखती है जब मैं आता हूं तो यह बैठ है तो सिफ यह लाया बुक पढ़ने के लिए बैस आप यार बारिश आगी चलते हैं बहुत जादा यार आज रात को इतनी खतरनाक वली बारिश होने वली है मैं बता रहा हूं आपको यार मुसम तो चेक करो एक बार अभी भी थोड़ी थोड़ी सी जो बारिश है न वो बरस रही है दो तीन दिन के बाद तो बाहर निकलना है मुश्किल हो जाएगा इतनी ठंड हो जाएगी यार चलो यार बारिश तो होती रहेगी लेकिन आज न तरस रहा है एंड दुआ के लिए कुछ चाहिए तो जाते हैं अभी दुकान पे एंड लेकर आते हैं कुछ यह आ गई हमारी रोड बस इसे रोड से चलना है उस तरफ है एक दुकान जिससे हमें लाना है सौमान रोड के उपर देखो तो ऐसी डलान सी है अंड नीचे देखोगे ये आ गया दर्या और दर्या के साथ यह बड़े बड़े पेड़ा एंड उस तरफ देखो में बलकुल प्लेंजा और उसके उपर देखो फिर पूरे बड़े बड़े पहाड पहर से चोठीया ही चोठीया यहां से आगे देखो ना तो पूरा फोग फोग हो रख है अगर फोग नहीं होती तो सामने बड़ी बड़ी पहाड़ियां दिखाई देती फाइलि यार फेड़ सो रुपे का ये में लेकर आ गया अगर मैं यहां से नीचे गिरूँ तो सीधा दर्या में जाओंगा इसलिए मुझे साफदान ये देखो गर गया था भी साफदान होके चलना पड़ता यार यहां पे तो